नमस्कार स्वागत है आप सभीक आस्ट्रो तक में मैं हूँ आपके साथ भाफना शेर्मा 28th of August है वेदनस्टे कर दिन है राहू कल कर समय आज दुपहर कर रहेगा 12.26 मिनट से लेकर केक पुछकर बारास मिनट तक कर समय इसे के साथ राशियों की बात भी होगी लेकिन उससे पहरे आपको याद दिलादू आस्ट्रो तक से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर जाए आस्ट्रो तक चानल को सब्स्ट्राइब कीजिए वीडियोज को लाइक कीज़े और शेयर कीज़े साही में बैल आइकन को प्रेस करना हमाद भूलेगा फेस्बुक पर जाकर क्या आप हमारे पेज को भी आस्ट्रो तक लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं इसे के साथ जैसे कल हमने कलर की बात करेंगे तो आज भी हम रंगों के ही बार में बात करेंगे क्योंकि रंगों का हमारे जीवन में बहुत खासा महर्पू होता है कर हमने कुछ महरपून रंगों के बार में बात करें ती और आज भी हम बात करेंगे और और्ज कलर के बार में और नगा आपने देखा होगा कि खास वर पर जो संन्थ होते हैं वो औरंज कलर का इस्तमाल करते हैं औरन्ज कलर जो होता है फोकस बढ़हाता है एक बहुत ही पॉजिटिविटी देता है भगवारंगी से कहा चाएता है आपने साधू संतों के साथ साथ, जो सन्यासी लोग होते हैं, वो भी औरंज कलर की कपड़े पहने होगे होते हैं फोकस को भी बढ़ाता है, आपकी confidence को बढ़ाता है, कहीं नगई पे औरंज कलर जो है, वो positivity जो है, उसको enlighten करता है आपके अंडर जो psychic energies होती है उसको enlighten करता है spiritualism से आपको जोड़ता है orange color सबसे जरूरी होता है क्योंकि अगर आपका digestive system कमजोर रहता है आपको stomach related problems बहुत जाद रहती है bile related problems बहुत जाद रहती है इसे case में आप लोगों को orange color का जाद से जाद से इस्तेमाल करना चाहिए कई बार ऐसा होता है कि हम लोग जो chakra balancing होता है हमारी body में कुछ colors की कमी हो जाने की वजह से भी हमें कई सारे दिक्कती या health issues का सामना करना पढ़ जाता है जिन लोगों के body में या जिनको लगता है कि dutch stress system से जुड़ी विदिकते रहती है उनको क्या करना चाहिए खासर पर orange color की bottle में आप पानी भरके रखें उसे कुछ समय के लिए sun rays के अंदर रखें हो सके तो morning की sun rays जो होते हैं वो जादा better होती है उसके बाद आप उस पानी से थोड़ा थोड़ा पानी अपने नहाने के पाने में मिला करके उससे स्नान करना शुरू कीज़े इसके लावा orange color के कपड़े पहनने से भी आप देखेंगे कि आपके ये जो कमिया होती है खासर पर confident से जुड़ी हुई आप लोगों के अंदर जैसे जो चीजे मैंने इससे related बताई है ये सभी जो दिक्कते हैं या ये सभी जो कमिया है वो कही न कहीं पर पूरी होती है आप बात कर लेते हैं blue color की blue color भी कही न कहीं पर शनी से जुड़ा होता है बहुत ही महपून रंग है और कई बार ऐसा देखा होगा आपने कि blue color कई बार पहनने से कुछ लोग बॉयलिंट हो जाते हैं क्योंकि blue color at times एक limit में अगर इस्तेमाल किया जाए तो वो बहुत अच्छा है लेकिन अगर आप बहुत जादे blue color का इस्तेमाल करते हैं तो कहीं न कहीं पे आपके जीवन में आप एक rebel बन जाएंगे आप हर चीज का विरोध करने लग जाएंगे तो blue color कहीं न कहीं पे उपके limits आपको उसका दायरा आपको वता होना चाहिए blue color आपके अंदर confidence लेकर के आता ही है साथी में आपको focused भी बनाता है इसके अलावा blue color आपके अंदर discipline लेकर के आता है दूसरी चीज यह है कि जो लोग blue color turkize blue या navy blue blue के darker shades का अस्तमाल जादा करते हैं ऐसे लोग अपनी बातों पर टिके रहते हैं ऐसे लोग हमेशा सुन हो सकता है सुनेंगे सब की लेकिन करेंगे वही जो उनके मन को चीक लगता है और इन सम सिचुएशन ऐसे लोग दूसरों के सुनते भी नहीं है तो कही न कहीं पर blue color पहने वाले जो लोग होते हैं या अगर मार लिजे आप अपने wardrobe में बहुत जादा blue color का इस्तमाल करते हैं तो मैंने कहा कि ऐसे लोग कई बार विरोधी बन जाते हैं लोगों के एक बागी बन जाते हैं रिबेल बन जाते हैं इसलिए कहा जाता है कि छोटे बच्चे जो होते हैं जो खासर परी टीनेज के बच्चे होते हैं उनको blue color जाद से जाद आपको इस्तमाल अवोईड करना चाहिए उनकी wardrobe में blue color आपको कम से कम इस्तमाल करना चाहिए क्योंकि टीनेज वाले बच्चे जो होते हैं उनका मन में भटकाव बहुत जल्दी आ जाता है और मान लेजे कि वो अगर आपकी बात नहीं सुनेंगे तो कहीं न कहीं पर आपको उनको एक तरीके से उनको दिश्या दे पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगो तो ज़रूरी है कि blue color का इस्तमाल सोच समझ कर ही किया जाए अब बात करते हैं को और बहुत ज़रा महपून रंकी यानि कि pink color की तो pink color जो होता है आप देखेंगे कि pink color अखास तौर पे आपके अंदर की जो psychic energies होती है उसको reanagize करता है आप माल लेजे कि किसी भी एक चीज़ पर बहुत लंबे समय तक के लिए focus नहीं बना पाते हैं यानि कि आपका focus अच्छा है लेकिन बहुत लंबे समय तक के लिए वो consistency को maintain नहीं कर पाते तो pink color का इस्तमाल आपको ज़रूर करना चाहिए अगर आप spiritualism से connection नहीं बना पाते तो आपको pink color का समय ज़रूर करना चाहिए अगर अपने thought process में चीज़े चलती तो हैं लेकिन सही तरीके से आप बातों को रख नहीं पाते हैं यानि कि बात को कहने का तरीका जो है अगर आपका सही नहीं है या अपनी feelings को आप express नहीं कर प होता है कि आप लोग अपनी खासवाद पे relationships के अंदर दूसरों से बहुत साथ उमीदे रखते हैं लेकिन आप अपनी तरफ से expressions नहीं दे पाते हैं आप अपनी तरफ से initiatives नहीं कर पाते हैं ऐसे लोगों को pink color का इस्तेमाल करना चाहिए ऐसे लोगों को अपने rooms के अंदर rose quartz क crystal जरूर रखना चाहिए जो कि light pink color में होता है पेशक से आपकी if you're married और if you're unmarried आप rose quartz crystal का इस्तेमाल कर से हैं इससे आपके relationships होते हैं वो strong होते हैं अगर आप married है तो बहुत अच्छा है आप अपने bedroom में place कीज़ें लेकिन unmarried है या अगर आपके relationship में है तो आप सिर्फ अप अगर करें बाकी के रंगों के बारे में और साथ ही साथ में भी जानेंगे कि किस तरह से आप इन रंगों का इस्तमाल कर सकते हैं अपनी day to day life में लेकिन अभी बात कर लेते हैं आपकी राश्यों के साथ चले शिरुवात करते हैं मेश टाश्य वाले लोगों के साथ कार्ड संता की करियर में आरही ही बाधाय मुश्किले जो है वो खत्म हो सकती हैं व्यापार में नई यूजनाए उनका श्रीगर नहीं हो सकता है संगीत के शेत्र में रुची बढ़ेगी और फोकस भी पढ़ेगा उपाय की क्या करना है आप लोगों को आज के दिन में तुलसी के कौधे में दीपक जलाना अचा रहेगा तुलसी का एक पत्र जो है उसको आप स्वालो कीजे मॉर्निंग में उठकर के ऐसा करने से आप देखेंगे कि आपका खास्तार वे बात पित और कफ से जुड़ी वी समस्याने तो खत्म होंगी इस आती में पॉस्टिव में आपकी अगे बढ़ते हैं टॉर्ण की बात कर लगते हैं कार्डी कल रहे हैं नाइट और ववांस और इस पेजो वांस आप लोगों के लिए आज का दिन जो है वो बहुत पॉसिटिव रहेगा बहुत खुश्णमा रहेगा कही न कहीं पर आप लोगों की बाते जो है आप पर चाहें वो आपके बहुत सगे संबंधी ही क्यों न हो कोशिश कीज़े बिना मांगे आप उनको एडवाइस मत दीजे नएरे चीज़ों की खरेदारी के बार में सोच सकते हैं आपकर ड्राइविंग कर रहेगा शाम के समय ट्रावलिंग करने से अवोइट कीज़ेगा आज विश्नु से हिस्तिनाम का जाप करना अचा रहेगा या फिर भगवत गीता की किसी एक अध्याय का पात करना भी आपके लिए अच्छा है अज बनाने के बार में आप लोग सोच सकते हैं अपाय क्या करना है आज हरे रंग के कपड़ों का स्तमाल करना हरे रंग का जाद से सब्स्टियों को खाना वो आज बहुत अच्छा रहेगा ऐसा करने से आप जितना इमोशनल फ्रंट पे कही नगए पर जो गलत डिस्जिन स अप ले रहे हैं या पिर कही न कई पर आपके हार्ट चक्रा अगर बालन्स नहीं है जिसकी वज़े से बहुत सब्स्टियों करने के बार में अपने विवेक से अपने विज़न से आप कारियों में से अफलता प्राप्त करेंगे आज अशानक सधन मिलने का योग नजर आ र बहुत अनबन जो है वो नजर आ रही है करेक राशी वालों के लिए आज के दिन में अच्छा रहेगा सबसे पहले चीज तो आप सुभा उठकर के सूरे को जल देंगे दूसरी चीज आज के दिन में आपको कोशिश करनी है आदिते हृदे स्रोत का पाथ मौनिंग के टाइ सकते हैं आप पर प्लानिंग्स कर सकते हैं व्यापाल में गती आती हुए नजर आ रही है आज के दिन में आपके जो परसनल रिलेशनचिप से उस पर ध्यान देना बहुत साथ ज़रूरी है क्योंकि कई दिनों से जो कि आप अपने रिष्टों की प्रतिला परवाही बरत र करेंगे आज के दिन में जो सिंह राशी वाले लोग हैं चंदन कते लग अपने माथे पर ज़रूर अर्पित करेंगे और थोड़ा सा केसर जो है वो भगवान पिष्णु को ज़रूर अर्पित करेंगे करने राशी कुईन ओफ सौद्स अन्थ्री ओफ पंठाकल कार ने कल रहा है परिवार में किसी मांगले कारे की रूप रेखा बनती हुए नजर आ रही है परजनों के साथ हो सकता है आज किसी स्पिरिशल प्लेस पर आप लोग जाने का प्यात आज में भी प्लानिंग्स करे आपका व्यावार जो है वो लोगों को आज जित्रभावत कर सकता है और खास दौर पर इसकी बच्छों से आपके व्यापार में आपको सफलता मिलने के योग नजर आ रहे है संतान की तरफ से लेकिन चिंदाएं बढ़ सकती है उनका व्यावार जो है उनकी कामकाज जो है आपको परिशान कर सकता है थोड़ा सा उपाय क्या करना है आज अपने चार के जो बच्चे हैं छोटे बच्चे जो है उनकी रूम में मोरपंख जरूर लगाएंगे और हो सके तो आज के दिन में संध्याकाल के समय विश्नुक सेहसलाम का बात करते हैं लीबदून्स की कार निकल रहे हैं King of Cups and Two of Cups तो अपने काम करने का तरीका जो है उसे आध्वने करने का प्रयास करें उसमें चेंज लाने का प्रयास करें क्योंकि जब तक आप बदलाव नहीं करेंगे तब तक समय के साथ आप नहीं चल पाएंगे तो आपारी कारों से की गई यात्रा है आज प्रयास करने पर रुकवा पैसा भी आज वापस नल सकता है तुला राशी वालों के लिए अचा रहेगा किसी भी गउशाला में जाकर के हरा चारा आप अपने हाथ से गाए को खिलाएंगे तो बहतर है चले बात करते हैं व्रिशिक राशी स्कॉप्यों के लिए कार निकल आज की दिर में आर्थिक सती आप एकों के लिए सुधरेगी पर इश्रम की अधिक्ता लेकिन जादा रहेगी महना जादा करनी पड़ेगी समय का दो रुपयोग नहीं करना है किसी भी रिलेशनिशिप के अंदर आपकी फुरी से इंग्जाइटी बढ़ सकती है खान पीन पर नियंतरन करना जरूरी है प्रिश्यक राशी वालों के लिए आज अच्छा रहेगा किसी छोटे बच्चे को या किसी भी आप जो भी नीडी बच्चा देखें उसको स्टेशनरी का समान बुक्स जो है वो डुनेट जरूर करें धनू राशी फोर अफ कार है और फूल का सकती है तो गुस्सा आज के दिन में त्यार देखें पूजा पार्थ में हलाकि आपका मन लगेगा और खास्वार पे मनपसंद खाना जो है उसकी तरफ आकरशित आज होंगे धनू राशी वालों के लिए आज के दिन में अच्छा रहेगा तो आपके रुके हुई काम शरे लाबदायक रहेगे और आने वाले समय को और भी साथख कर देगे व्यापार में आप लगों के लिए आपका जो कामकाज है उसका विस्टार उसके लिए इसपांशन होते में नजर आ रहे हैं पारे वारे वारे एक सदस्से उनके साथ वाद्वाद के सुतिया बन सकती तो संधाकाल के समय गूगल की धूनी जरूर दीजेगा घर में ऐसा करने से नेगेटिविटी खत्म होगी वाश आउट होगी वाद वाद की जो आशन का बनी हुई है वो खत्म होगी कुम राशी 10 of swords and the wheel of fortune कार ने कल रहा है आप लोगों के लिए रहन सहन और कारी करने का तरीका जो है ऐसा देख करके लोग आपसे जुड़ना पसंद करेंगे तो कही ने कहीं पे आपका जो तो और तरीके हैं वो लोगों को प्रभाविताच जरूर करेंगे नौकरी में महित्वोन लाब की अफसर मल सकते हैं चेंजिस दिखाये देने हैं समाज में आपके कारी की प्रशन साथ जरूर होगी दामपते जीवन में लेकिन तनाव रहेगा पोशिश कीजये का राध्यकृषन की उपासना जरूर करें वैसे भाध परद मास चल रहे हैं इस समय पर भगवाण विश्न की पूजा करना बेहत लाबकरी रहता है साथी में राधा कृष्ण की उपासना करने से भी आपके जीवे में दामपते जीवे में खुशाली बढ़ेगी मीन राशी देवल और नाइन ववांस कार निकल रहा है आज के दिन में दूसरों पर पूरी तरह से ब्लाइंड फेथ नहीं करें करने करने मुबदेंसे लेकिन बाइंड ब심 अड्ड परतने को अजेश नहीं करने मन मुटाफ जरू है का रसल पर यCareल कर सकते हैं मीन राशी वालों को आज करने से आप लोगों के लिए जो पूरे दिन भर में लोगों के साथ विरोध का सामना आपको करना पड़ रहा है इस तरह के सिचुवेशन बन रही है वो खत्म होंगी वो रिजॉल्व आउट होंगी इस आज साथ कोशिश किजए का संध्याकाल के सम करेंगे या फिर खाने की सामगरी का दान सफीक चीजों का दाना स्जरूच करेंगे इसे कितात आज के लिए फिलहाल इतना ही मुझे देज़ जाया आज़त लेकिन जुड़े रहे हैं आप लोग आश्रो तक के साथ